मुझे ना khaali chai peena बिल्कुल भी पसंद नहीं है। हमेशा मुझे ऐसा लगता है कि चाय के साथ कुछ ना कुछ तो होना ही चाहिए। लेकिन जो भी हो, चाहे बिस्किट्स हो, नमकीन हो, तो वो मैं कोशिश करती हूँ कि जितना हो सके उसे घर पर ही बनाया जाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ tutti frutti cake. आप इसे चाय, कॉफ़ी किसी के भी साथ ले सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने cake टिन ले लिया है। आप कोई भी स्टील का टिफ़िन ले सकते हैं या इस तरीके से cake टिन हो तो वो ले सकते हैं। उसे तेल, बटर या घी किसी के भी साथ ऐसे ग्रीस कर लीजिए। अगर आपके पास बटर पेपर रखा हुआ है तो आप इस पर बटर पेपर भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा घी लगाया है, उसके बाद में थोड़ा सा इसके ऊपर मैदा छिड़क देंगे। इससे क्या होता है कि जो cake है बहुत आसानी से बाहर निकल आता है। तो पूरे cake टिन पर मैंने यहाँ पर मैदा भी लगा दिया है। अब रख देंगे हम इसे साइड में और चलिए अब cake बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है जिसमें मैं तीन चौथाई कप दही का डाल दूँगी, यानी थ्री फोर्थ कप दही का डाला है। पिसी हुई चीनी भी हमने तीन चौथाई कप ही डाल दी है। आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा, एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर का डालकर इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे क्या होगा कि जो लम्ब्स हैं दही में वो भी निकल जाएंगे, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। मिक्स होने के बाद ना हम इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। उससे क्या होगा कि इसके ऊपर बबल्स आ जाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसे रख देते हैं साइड में पाँच मिनट के लिए। तब तक यहाँ पर मैंने थोड़ा सा tutti frutti लिया है और उसमें थोड़ा सा मैदा डालकर मिक्स करेंगे। ये हम इसलिए करते हैं ताकि cake पर ये जितनी भी tutti frutti है वो इवनली स्प्रेड हो, तले में ना बैठे। तो आप इसकी जगह चाहें तो ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। अब देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, इसके ऊपर बबल्स आ चुके हैं। अब हम करेंगे आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पर एक चम्मच मैंने वनीला एसेंस का डाला है, चुटकी भर मैंने नमक डाला है, एक चौथाई कप मैंने यहाँ पर मेल्ट किया हुआ घी डाला है। आप घी की जगह कोई भी तेल ले सकते हैं, मतलब जिसमें स्मेल ना हो, जैसे सरसों का तेल या मूंगफली का तेल मत लीजिएगा, या फिर आप बटर भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हमने छलनी ली है और एक कप मैदा, लगभग डेढ़ सौ ग्राम मैदा है ये, वो हमने लिया है। दो बड़ा चम्मच कस्टर्ड पाउडर का लिया है। कस्टर्ड पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो लीजिए, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। इन दोनों को हमें छान लेना है। छानना बहुत ज़रूरी है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अब जैसे ही ये छन जाएगा उसके बाद में हमें सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो आप चम्मच से भी कर सकते हैं, विस्कर से भी कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से हमें इसे मिक्स करना है। उसके बाद हम देखेंगे कि इसकी किस तरीके की कंसिस्टेंसी है। तो अभी ये मुझे गाढ़ा लग रहा है, तो मैं क्या करूँगी कि इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। तो नॉर्मल पानी आप डालिए, कोई गर्म ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। दो से तीन चम्मच मैंने इसमें पानी के डाले हैं और दोबारा मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। तो मिक्स करने के बाद में जो इसकी कंसिस्टेंसी मुझे लगी वो एकदम परफेक्ट है। इसके अलावा हमें इसमें और पानी दूध डालने की ज़रूरत नहीं है। जो tutti frutti हमने मैदे के साथ मिक्स करके रखा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। आप tutti frutti की जगह नट्स भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं।
मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पर जो cake टिन को ग्रीस करके रखा था, ये पूरा जो बैटर है वो हम इसमें डाल देंगे। और बैटर डालने के बाद में हमें बैटर को इवनली स्प्रेड भी करना है, यानी कि हर तरफ से हमें इसे अच्छे से लेवल कर देना है। तो देखिए चम्मच से इस तरीके से हम इसे इवनली हर तरफ से लेवल कर देंगे। उसके बाद इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ tutti frutti, और आप चाहें तो इसे प्लेन भी रख सकते हैं, या अगर आपके पास में चॉकलेट चिप्स रखे हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। जैसे चाहें आप इसे अपनी पसंद के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। मैं इसे कढ़ाई में बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैं बिना नमक के बनाऊँगी इस बार। छोटी सी मैंने कटोरी रखी है, उल्टी करके आप चाहें तो रिंग भी रख सकते हैं। पाँच मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पर हम गर्म करेंगे, प्री हीट करेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इस cake टिन को बहुत ही संभलते हुए रखेंगे। अब हम फ्लेम को एकदम लो पर कर देंगे। लो फ्लेम पर कम से कम 25 से 30 मिनट लगेंगे इसे बनने में। उसके पहले हमें इसे खोलना भी नहीं है। कम से कम 30 मिनट लगा है इसे बनने में, और 30 मिनट के बाद ये देखिए cake जो है हमारा वो बनकर तैयार है। परफेक्ट इसमें कलर आया है, क्रैक्स आप देख सकते हैं ऊपर से कितने बढ़िया आए हैं और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे निकाल देंगे बाहर और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो लगभग पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया, ठंडा होने दिया। पंद्रह मिनट के बाद ये काफ़ी हद तक ठंडा हो चुका है। डीमोल्ड मैंने इसे कर दिया है और अब हम इसे अपनी पसंद की शेप में काट लेंगे। पसंद की शेप क्या, हमें इसे ऐसे ही काटना होगा। तो आप ज़रूर से इसे बनाइए, ये बहुत अच्छा बनता है, काफ़ी सॉफ्ट बनता है। कटने से ही आपको पता लग रहा है कि ये कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। और आप tutti frutti भी चेक कर सकते हैं कितना इवनली स्प्रेड हुआ है। ऐसा नहीं है कि तले में चिपक गया है, क्योंकि हमने इसमें मैदा मिक्स किया था। ये देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है और ये बहुत सॉफ्ट बना है। चाय कॉफ़ी के साथ बहुत अच्छा लगेगा। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।